मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ best 65 inch TV in India 2024। देखो, अगर आपने डिसाइड किया है कि आपको 65 इंच का टीवी लेना है तो आपको क्वालिटी तो बहुत अच्छी लेनी है, ये तो क्लियर है। 15 से भी ज्यादा टीवी को मैंने साइड बाय साइड करने के बाद मैंने कंपेयर किया है डिफरेंट डिफरेंट पैरामीटर पे, तब जाके मैंने आप सभी के लिए लेके आई हूँ 8 बेस्ट टीवी। मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ जिसकी सर्विसिंग अच्छी होगी, क्वालिटी अच्छी होगी, सारी चीजों को मैं चेक करके लाई हूँ आप सभी के लिए टीवी। और इन 8 टीवी को मैंने 4 कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है। फर्स्ट कैटेगरी आ जाएगा आपका बजट, सेकेंड आ जाएगा आपका मिडिल बजट और थर्ड आ जाएगा आपका अपर बजट और फोर्थ आ जाएगा आपका प्रीमियम, जिससे आप विदाउट एनी कंफ्यूजन टीवी को बाय कर सकते हैं। मैंने इसमें कोई भी नॉर्मल टीवी को ऐड नहीं किया है, सब टीवी आपको इसमें बेस्ट मिलेगा। और अगर आप लोग मेरे चैनल में नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मैं इसी तरह के वीडियो के अपडेट आप सभी को आगे भी देते रहूं। मेरा चैनल का नेम है the chandni info, तो प्लीज मेरे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब तैयार किया है 4 category according to the budget range.
कर ले।
तो फर्स्ट में मैंने रखा है बजट। बजट रेंज में मैंने लिया है 2 टीवी। जो फर्स्ट टीवी आ जाता है व्यू मास्टरपीस QLED। इस टीवी में आपको बहुत ही अच्छी ब्राइटनेस देखने को मिलेगा। ब्राइटनेस के साथ साथ आपको इसमें डिमिंग जोन्स भी मिल रहा है। Enhancing contrast, HDR10 plus Dolby Vision का भी सपोर्ट मिलता है। 120 hertz refresh rate panel, VRR, ALM का support perfect TV watching experience आपको देता है, specially for OTT content and perfect आपको गेमिंग एक्सपीरियंस भी इस टीवी में देखने को मिलेगा। और एक खास बात आपको इसमें मिलेगा इस टीवी का ऑडियो, जो कि परफेक्ट साउंड आपको देता है। चलिए इस टीवी का अब हम थोड़ा सा प्रोज एंड कॉन्स भी जान लेते हैं। अगर हम इसकी कॉन्स की बात करें तो इसमें आपको SD channel की अप स्केलिंग उतना अच्छा नहीं है, लेकिन आप HD channel इसमें अच्छे से देख सकते हैं। अगर प्रोज की बात करें तो आपको इसमें HDR10, Dolby Vision, TV का ब्राइटनेस, ऑडियो क्वालिटी, सारी चीजें आपको इसमें बेटर मिल रही है। तो आपको ये बजट रेंज में बहुत ही अच्छा टीवी मिल जाएगा। टीवी जो मैं आप सभी को रिकमेंड कर रही हूँ, it is Sony X75L। इसमें आपको ब्यूटीफुल कलर प्रोटेक्शन आपको इसमें मिल रहा है, बहुत अच्छी आपको इसमें अपसेलिंग मिल रही है और इसमें आप HD channel बहुत अच्छे से आप स्केल होके देख पाएंगे। IPS panel की वजह से बहुत अच्छा व्यू एंगल आपको इसमें देखने को मिलता है। और अगर मैं इस टीवी में प्रोज एंड कॉन्स की बात करूँ तो अगर मैं इसमें कॉन्स की बात करूं तो इसमें कोई भी डॉल्बी विजन नहीं है और रिफ्रेश रेट भी आप 60 हर्ट्ज तक ही है। अगर मैं इसमें प्रोज की बात करूं तो अप स्केलिंग बहुत अच्छा है, कलर प्रोटेक्शन भी आपको इसमें बहुत अच्छा देखने को मिलेगा, व्यू एंगल भी आपको इसमें बहुत अच्छा है। ये टीवी उन लोगों के लिए है जो ज़्यादातर सेट टॉप बॉक्स चैनल देखना पसंद करते हैं। और मैं आप सभी को इसके बेस्ट प्राइस के नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रही हूँ, आप जरूर से जरूर यहाँ पे चेकआउट करके बाय कर सकते हैं। अमेजोन के लिंक होते हैं। नेक्स्ट कैटेगरी आ जाती है मिड बजट सेगमेंट। इसमें भी मैंने दो टीवी लिया है। पहला आ जाता है आपका सैमसंग फ्रेम QLED। इस टीवी की ब्राइटनेस और HDR performance दोनों ही बहुत अच्छा है। HDR10 का सपोर्ट मिलता है एंड 100 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट। इस टीवी को आप एज ए आर्ट की तरह भी आप यूज कर सकते हैं अपने वॉल पे। ये एडवांटेज है इस टीवी में। और अगर मैं इसमें प्रोज एंड कॉन्स की बात करूँ तो जो लोग SD channel ज़्यादातर देखते हैं ना, उन लोगों के लिए ये टीवी रिकमेंडेड नहीं है और ना ही आपको इसमें डॉल्बी विजन मिलेगा। अगर प्रोज की बात करें तो बहुत अच्छा टीवी है, specially for OTT content. Smart features भी आपको इसमें मिलता है एंड वन कनेक्ट बॉक्स है आपको, तो ये बेटर टीवी है, आप इसको बाय। नेक्स्ट टीवी है Sony X82L। बहुत ही अच्छी अप स्केलिंग और HDR performance आपको इस टीवी से मिलेगा। आपको डॉल्बी विजन का सपोर्ट भी मिल जाए और क्वालिटी इस टीवी का बहुत अच्छा है और कलर प्रोटेक्शन भी आपको इसमें बहुत अच्छा देखने को मिलेगा। अच्छे व्यू एंगल हैं और आपको इसमें अच्छा कंट्रास्ट भी मिलेगा। और इस टीवी में प्रोज एंड कॉन्स की बात करें तो इस टीवी में कॉन्स की बात करती हूँ तो रिफ्रेश रेट जो है ना वो 60 हर्ट्ज तक ही है, तो उतना कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये टीवी अच्छा है, आप ले सकते हो। और अगर इसमें प्रोज की बात करें तो बहुत अच्छा अप स्केलिंग, कलर प्रोटेक्शन और HDR आपको इसमें देखने को मिलता है। और इन सब का बेस्ट प्राइस मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, आप लोग जरूर से जरूर चेकआउट करके बाई कर सकते हैं। एंड नेक्स्ट कैटेगरी है अपर बजट। इसमें भी मैं आपको दो टीवी रिकमेंड कर रही हूँ। जो फर्स्ट टीवी है सैमसंग QN90C। ये सैमसंग का न्यू QLED model है। इसमें आपको मिनी LED का यूज किया गया है, जिससे आपको बहुत अच्छी कंट्रास्ट देखने को मिलती है। और इन टीवी जितना ब्राइटनेस किसी टीवी की तो है ही नहीं, चाहे गेमिंग हो, OTT platform देखने हो, चाहे स्पॉट देखना हो, सब कुछ आपको बहुत अच्छी पिक्चर क्वालिटी में देखने को मिलेगा। टाइजन ऑपरेटिंग सिस्टम का यूज हुआ है, not the Android. अगर मैं इस टीवी में प्रोज एंड कॉन्स की बात करूं तो इसमें भी डॉल्बी विजन का सपोर्ट नहीं दिया गया है। और अगर मैं इसमें प्रोज की बात करूं तो बहुत अच्छी ब्राइटनेस, जिससे आपको ब्राइट कलर देखने को मिलेगा।
और कंट्रास्ट रेशियो बहुत अच्छा होने की वजह से आपको HDR performance भी आपको इसमें बहुत अच्छा मिलेगा। ये टीवी उन लोगों के लिए है जो ब्राइट रूम में टीवी लगाना चाहते हैं।
अगर आप एंड्रॉयड ऑपरेटिंग सिस्टम वाला डॉल्बी विजन वाला अगर आप टीवी लेना चाहते हैं तो नेक्स्ट रिकमेंडेड टीवी है Sony X90L।
Full array panel के साथ आपको ये टीवी मिलेगा जिसमें आपको डिमिंग जोन्स है, जो कि बहुत अच्छा कंट्रास्ट रेशियो देगा, अच्छी ब्राइटनेस तो है ही, और आपको इसमें मिल रहा है डॉल्बी विजन का सपोर्ट, 120 हर्ट्ज रिफ्रेश रेट। और ये टीवी सोनी का है तो कहीं से भी क्वालिटी में कंप्रोमाइज नहीं किया गया है, ये हर तरह से आपको ये परफेक्ट टीवी है। और अगर मैं इसमें प्रोज एंड कॉन्स की बात करूँ तो अगर इस टीवी में कॉन्स की बात करूँ तो मेजर कॉन्स तो नहीं है इसमें, लेकिन इस टीवी में बहुत अच्छे व्यू एंगल आपको नहीं मिलेगा। तो जितने भी अरे पैनल वाले टीवी होते हैं ना, वो वेरी गुड कंट्रास्ट प्रोवाइड करते हैं, ना कि व्यू एंगल। और यही इसके प्रोज है, वेरी गुड कंट्रास्ट रेशियो। ये टीवी उन लोगों के लिए है जो oled टीवी के प्राइस तक नहीं जाना चाहते हैं। और सबसे लास्ट कैटेगरी जो आएगा वो है प्रीमियम कैटेगरी। इसमें भी मैं आपको दो टीवी रिकमेंड करूंगी। जो फर्स्ट टीवी आ जाएगा आपका LG OLED C3। ये LG का oled panel है। oled panel में आपको HDR performance बहुत ही अच्छा देखने को मिलेगा। और व्यू एंगल की बात करें तो सबसे अच्छा आपको इन टीवी में व्यू एंगल देखने को मिलेगा। कलर प्रोटेक्शन इसमें शानदार है, परफेक्ट टीवी है ये, really value for money TV है ये LG का OLED C3। और अगर मैं इसमें प्रोज एंड कॉन्स की बात करूँ तो अगर इसमें कॉन्स की बात करें तो ज्यादा बड़े कॉन्स नहीं है। हाँ, ज्यादा ब्राइट रूम में इस टीवी को प्रेफर ना करें क्योंकि ये LG TV होने के कारण वेब OS का यूज किया गया है। चलिए अब इसमें प्रोज की बात करते हैं तो परफेक्ट टीवी है OTT watching के लिए, ब्यूटीफुल अप स्केलिंग भी मिलती है, सिनेमैटिक टीवी है, बहुत अच्छा कंटेंट स्मूथनिंग भी आपको इस टीवी में देखने को मिलेगा। तो ये हर एंगल से बेटर टीवी है। और मैं आप सभी को नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रही हूँ, आप लोग जरूर से जरूर वहां से चेकआउट करके बाय कर सकते हैं अमेजोन के लिंक।
एंड
सबसे लास्ट टीवी है सैमसंग का QD OLED TV. OLED TV जितना कंट्रास्ट रेशियो आपको इसमें भी देखने को मिलेगा विथ बेटर ब्राइटनेस। कमाल का HDR performance आपको इस टीवी में भी देखने को मिलेगा। इसमें भी आपको HDR10 का सपोर्ट मिलता है and it has very good up scaling. चलिए इस टीवी में अब मैं प्रोज एंड कॉन्स की बात करते हैं। अगर इस टीवी में मैं कॉन्स की बात करूँ तो नो डॉल्बी विजन, और इसमें अगर मैं प्रोज की बात करूँ तो very good competitor LG C3 OLED। HDR performance आपको इसमें बहुत अच्छा मिलता है। और इन सब टीवी के बेस्ट प्राइस के लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रही हूँ, तो आप लोग जरूर से जरूर चेकआउट करके वहां से बाय कर ले। ये अमेजोन के लिंक होते हैं। और इसी तरह के वीडियो के अपडेट के लिए आप लोग प्लीज मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि मैं इसी तरह के वीडियो के अपडेट आप सभी को आगे भी देती रहूँ।